Than se Doodh nahi aa raha hai, पानी सा आ रहा है, छींचड़े आ रहे हैं, या थन के अंदर किसी भी तरह की कोई दिक्कत हो गई है, या यदि आपके पशु के अंदर मेस्टाइटिस यानी थनैला हो गया है, बहुत इस तरह के जो पशुपालक हैं उनके बार बार इस तरह के कमेंट्स आ रहे हैं कि हमारी जो पशु हैं ब्याने के बाद में या ब्याने से पहले या मीडियम के यदि पशु में इस तरह की दिक्कत हो जाती है, यानी मिड में यदि आपका पशु दूध देते देते अचानक यदि आपके पशु में थन में दूध नहीं आ रहा है, थन के उसमें दूध की जगह पानी सा आ रहा है, छींचड़े आ रहे हैं, या उसके अंदर थोड़ी बहुत स्वेलिंग भी है, सूजन भी है, या दर्द भी कर रहा है, तो उस तरह के केस के अंदर आपको क्या करना चाहिए, क्या देना चाहिए, आज की वीडियो के अंदर मैं आपको पूरी डिटेल से बताऊंगा कि क्या देना चाहिए, क्या करना चाहिए। यानी बिना इंजेक्शन के द्वारा भी आपके पशु में यदि इस तरह की स्थिति हो जाती है तो इससे आप कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, या यदि आप इसे ट्रीटमेंट भी करवा रहे हैं तो आप उनके साथ सपोर्ट के साथ यदि आप देंगे तभी आपके पशु में सबसे बेस्ट और बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। अन्यथा आप यदि आप जैसे इंजेक्टेबल करा रहे हैं, आपके पशु में रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है, या अदर यदि कुछ कर रहे हैं फिर भी रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है, तो उस स्थिति में आप इनका उपयोग करेंगे तो सबसे बेस्ट और बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो आज की वीडियो पशुपालकों के लिए और वेटरनरियन के लिए दोनों के लिए फायदेमंद होने वाली है। चैनल पर नए हैं तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन ऑल वाला ऑप्शन दबाएं। आपको पता है कि चैनल पर सही, सटीक और साइंटिफिक मेथड से आपको जानकारी दी जाती है। और आते ही वीडियो को लाइक कर दिया करें, दोस्तों के साथ शेयर जरूर किया करें, क्योंकि आपको पता है बहुत अच्छी वीडियो बनाई जाती है। देखो, यदि पशु में किसी भी तरह की जो मैंने दिक्कत बताई, अब ज़्यादातर क्या आता है कि फील्ड के अंदर सबसे ज़्यादातर इस तरह के केस देखने को मिल रहे हैं कि एक तो ताज़ा ब्यावत पशु का हो रहा है, उसकी वजह से पशु में क्या दिक्कत हो रही है, than se doodh nahi aa raha hai, कई बार तो एक than se doodh nahi aa raha hai, या कई बार दो than se doodh बिल्कुल भी नहीं आ रहा है, उसमें पानी सा आ रहा है, या थन मोटे भी हो रहे हैं, और कई बार पशु बिल्कुल दर्द भी नहीं कर रहा है, तो उस स्थिति में भी आप उपयोग कर सकते हैं। या यदि कई बार पशु यदि हाथ लगा रहे हैं तो उसमें दर्द कर रहा है, स्वेलिंग है, तो भी आप उस स्थिति में इसका उपयोग कर सकते हैं। देखो, इस तरह के केस के अंदर आपको कुछ इस तरह की जो मैं दवा बता रहा हूँ उस दवा का उपयोग करेंगे तभी आपको बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। सबसे पहले तो आपको इस तरह के केस के अंदर आपको एक इंट्रामेमरी इन्फ्यूज़न आती है, यानी जो क्रीम आती है जो पशु के थन के अंदर चढ़ाई जाती है, उस तरह की ट्यूब आपको उपयोग में लेनी है। वह तो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है यदि पशु के थन के अंदर यदि किसी भी तरह की कोई दिक्कत हो गई है तो। इसके लिए जिस प्रकार से एक आती है मोक्जोमोस्ट 200, जो आपको दिख रही है मोक्जोमोस्ट 200, जो कि माइक्रोलेब्स की आती है, बहुत अच्छा रिजल्ट पशु में देती है। तो मोक्जोमोस्ट के अंदर साल्ट क्या आते हैं, सिपालेक्सिन आती है साल्ट इसके अंदर, नियोमाइसिन आता है इसके अंदर, और साथ में सल्फेट, नियोमाइसिन सल्फेट और प्रीडनिसोलोन, ये इसके अंदर साल्ट आते हैं। तो ये क्या करते हैं कि इसके अंदर एंटीबायोटिक भी है, जिस प्रकार से मैंने बताया कि सिपालेक्सिन है, नियोमाइसिन सल्फेट है, प्रेडनिसोलोन भी है। तो किसी भी तरह की थन के अंदर यदि स्वेलिंग हो गई है, सूजन आ गई है, या अदर कोई दिक्कत हो गई है, इन्फेक्शन यदि पशुओं के थन के अंदर हो चुका है, तो वहाँ पर आप इसका उपयोग करना है। ये पाँच ग्राम की एक इंट्रामेमरी इन्फ्यूजन आती है। तो इसको थन के अंदर आपको कैसे चढ़ाना है, जिस तरह से ये प्लास्टिक की एक नली होती है, जिस तरह से इसके अंदर ये प्लास्टिक के आगे कोई आपके पशु में दिक्कत नहीं है, तो थन का जो आगे वाला भाग होता है उसमें लेकर के आप थन से पहले दूध को निकालना है। सबसे पहले आपको क्या करना है कि जितना दूध या पानी है उसके अंदर नहीं रहना चाहिए, यानी उसके अंदर आना नहीं चाहिए, वह पूरा आप बाहर निकालें। उसके बाद में आपको क्या करना है कि थन के पास ले जा करके थन के जो लास्ट का भाग होता है उसके पास ले जा करके आप उससे घुमा करके, जिस प्रकार से इस तरह से घुमाना है, घुमा करके उस थन के अंदर चढ़ा देना है, जो आपको वीडियो में भी दिख रही है, उसे चढ़ा करके आप पीछे से क्या करना है कि इसको दबाना है धीरे धीरे, पूरा उसके थन के अंदर नहीं चढ़ाना है, थोड़ा थन में चढ़ जाए फिर आप उसके अंदर पीछे से इसको दबाना है। ऐसे दबाएंगे तो इसके अंदर क्या आती है, दवा भरी रहती है। पाँच ग्राम इसके अंदर दवा एंटीबायोटिक। तो इस तरह से आपको ये थन के अंदर पर टीट में, यानी पर टीट में एक ट्यूब आपको उस थन के अंदर चढ़ा देनी है। इस तरह से दो थन में खराबी है तो दो ट्यूब आपको चढ़ानी है, एक थन में एक ट्यूब चढ़ा दी, दूसरे थन के अंदर दूसरी ट्यूब चढ़ा दी। इस तरह से चढ़ाने के बाद में जिस तरह से आपने आज सुबह यदि चढ़ाई है तो आपको दूसरे दिन सुबह आपको फिर एक बार और चढ़वा देनी है। इस तरह से आपको लगातार एक से दो दिन आप कंटिन्यूटी थन के अंदर ये ट्यूब चढ़ा दें, या दो से तीन दिन भी आप कंटिन्यूटी आप इस थन के अंदर चढ़ा सकते हैं। कई बार तो एक बार थन के अंदर ये ट्यूब चढ़ाने के बाद में पशु में थन से दूध आना स्टार्ट हो जाता है। लेकिन ये जब ये थन के अंदर, जिस थन के अंदर ये ट्यूब चढ़ाई जाती है उस थन के अंदर जिस तरह से सुबह आपके थन के अंदर चढ़ाई ये ट्यूब, तो आपको शाम के समय जैसे यदि आप निकाल रहे हैं तो उसको आपको यदि दूध निकलने वाला थोड़ा बहुत दूध देता है तो उसको क्या है कि बाहर उसको निकाल देना है, यानी बाहर आपको निकाल देना है। अदर थन से यदि दूध निकाला उसके साथ आपको इसको मिक्स नहीं करना है, इस बात का ध्यान में रखना है। और फिर आप चौबीस घंटे के अंतराल में ये लगातार दो से तीन दिन कंटिन्यूटी आप इस ट्यूब को थन के अंदर चढ़ाया जा सकता है। सबसे बेस्ट और बेटर रिजल्ट आपके पशुओं में देखने को मिलता है। इतनी महंगी आती नहीं है, रिजल्ट भी आपके पशु में अच्छा देती है। कई बार तो सिंगल डोज, कई बार तो एक सिंगल डोज दी जाती है पशु को और एक सिंगल डोज से पशु ठीक हो जाते हैं। ये तो आपको देना ही देना है। इनके साथ साथ आपको एक इस तरह का पाउडर का उपयोग लेना है, जो पाउडर जिसके अंदर पर्याप्त मात्रा में मल्टीविटामिन, मिनरल्स, अदर जितनी भी जरूरत है वो हो। तो इसी तरह के लिए जिस प्रकार से आप मेस्टोकेरस का उपयोग कर सकते हैं, यदि मेस्टोकेरस का उपयोग करें, मेस्टोकेरस भी अच्छा है। इसी तरह से यदि मेस्टोकेरस नहीं मिल रहा है तो जो जिस प्रकार से सीमेक अल्ट्रा आता है इसका भी उपयोग कर सकते हैं। यानी सीमेक अल्ट्रा मिल रहा है तो इसका उपयोग कर सकते हैं। इसकी डोज होती है साठ ग्राम पाँच डे आपको देना है, ये लगातार पाँच पाउच देने हैं सीमेक अल्ट्रा। यदि मेस्टोकेरस मिल रहा है तो मेस्टोकेरस का उपयोग करना है। मेस्टोकेरस के अंदर भी सेम टू सेम वही साल्ट हैं जो इसके अंदर सीमेक अल्ट्रा के अंदर आते हैं, जिसके अंदर पर्याप्त मात्रा में जो आपको दिख रहा है vitamin A, D three, E, nicotinamide, vitamin B बारह, जितने भी जो इसके अंदर आते हैं, बायोटिन, सेरेटोपेप्टाइड सभी इसके अंदर मिले हुए होते हैं। तो आप मेस्टोकेरस दें या सीमेक अल्ट्रा दें, दोनों में से कोई एक पाउडर है वह आप लगातार इसके अंदर सी Mastocarus आता है, इसके अंदर 50 ग्राम के पाउच आते हैं। सीमेक अल्ट्रा के अंदर एक पाउच 60 ग्राम का आता है, तो उसके अंदर एक एक पाउच आते हैं। वो लगातार आपको 4 से 5 दिन कंटिन्यूटी जो भी बांट या दाना मिश्रण दे रहे हैं उसके साथ मिक्स करके आप अपने पशुओं को खिला देना चाहिए। सबसे अच्छा रिजल्ट आपके पशुओं में देखने को मिलता है यदि आपको अच्छा रिजल्ट लेना है। इसी के साथ साथ आपको एक आइसोफ्लूपेरिडोन साल्ट की जो एक बोलस आती है, आइसोफ्लूपेरिडोन साल्ट की, उस साल्ट की आप बोलस का भी उपयोग आप अपने पशुओं में करा सकते हैं। इनके साथ वह बोलस भी आप अपने पशु को 2 बोलस पर डे, यानी 2 बोलस आप अपने पशुओं को पर डे देनी है। जिस प्रकार से आइसोफ्लूपेरिडोन साल्ट की इस तरह की बोलस आती हैं, तो ये 2 बोलस पर डे लगातार 3 दिन आप अपने पशु को दे सकते हैं। चाहे आपका पशु प्रेग्नेंट हो, नॉन हो, दूध देने वाला, सभी तरह के पशुओं के लिए सेफ रहेंगे। साथ में आपको ये पाउडर देना है, एक आपको ये टेबलेट आपको दिन में एक बार देनी है, दिन में आपको एक बार पाउडर खिलाना है, और दिन में ही आपको एक बार जो मैंने बताया कि जो इंट्रामेमरी इन्फ्यूज़न आती है, जिस प्रकार से मोक्सोमास्ट, इनका उपयोग उस थन के अंदर चढ़ाना। मैं कह रहा हूँ कि आपके पशु में 2 से 3 दिन के भीतर भीतर ही आपके पशु में थन से यदि जिन पशु में दूध नहीं आ रहा है, पानी सा आ रहा है, छींचड़े आ रहे हैं, सूजन है, स्वेलिंग है, अदर कोई दिक्कत हो गई है या मेस्टाइटिस हो गया है किसी तरह का, क्लिनिकल, सब क्लिनिकल, क्रोनिक, उस स्थिति में भी आप इनका उपयोग सपोर्ट थेरेपी के तौर पर करा सकते हैं। आप अपने वेटरनेरियन से ट्रीटमेंट करवा रहे हैं तो भी करा सकते हैं। ये कराने के बाद में यदि आपका पशु थन से दूध आ जाए बहुत अच्छी बात है, नहीं आ रहा है तो आप अपने वेटरनेरियन से अच्छे एंटीबायोटिक इंजेक्शन है वह आप अपने पशु में लगवाएं। लेकिन वह इंजेक्शन लगा रहे हैं तो भी आप साथ में ये ट्यूब आप अपने पशुओं के थन के अंदर ज़रूर चढ़ाएं। ये तो आपको जो मैंने ट्रीटमेंट बताया, चाहे इंजेक्टेबल ट्रीटमेंट करवा रहे हैं तो भी आप इसका उपयोग करना है, नहीं करवा रहे हैं तो पहले भी आप इसका उपयोग करके पशु को जल्दी रिकवरी लाया जा सकता है, जो कि सभी तरह के पशुओं के लिए सेफ रहेंगे। तो ये वीडियो जितना हो सकता है शेयर करें, इसी तरह से वीडियो देखते रहें।